ओके, सो आज हम लोग देखेंगे कि कलर हेयर पर या फिर मेहंदी वाले हेयर या डाई हेयर्स पर हमें कलर किस तरह से डिजायर शेड लाना है। तो पूरा प्रोसेस देखेंगे दोस्तों आज डिटेल में। तो हमारे पास है 8.3 और 7.11 जो कि loreal फैमिली के हैं दोनों, और एक कूल कलर है और एक है लाइट Blonde कलर। तो चलिए मैं आप लोग को पहले इसकी प्राइसिंग बता देता हूँ। तो इसकी प्राइसिंग आप लोग देखोगे तो ये कुछ ज़्यादा महंगा नहीं, कुछ 350 के आसपास है और दूसरा हमारा 368। तो चलिए इन दोनों ट्यूब्स को आप लोग का मिक्सिंग रेशियो है one is to one in the half, eight point three और सेवन पॉइंट डबल वन दोनों का mixing ratio one is to one in the half है, यानी कि जितना आप लोग क्रीम लोगे उसका आप लोग को डेढ़ गुना लेना है डेवलपर। तो अभी मैं आप लोग का अंदर से ट्यूब निकाल के दिखा देता हूँ कि ट्यूब किस तरह से है। तो देख सकते हो ये ट्यूब है और उस पर अच्छी तरीके से मेंशन किया हुआ है 8.3 जो कि Golden Light Blonde है, और दूसरा हमारा कूल कलर है वो है सेवन पॉइंट डबल वन। हमें कूल कलर कब यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, सारा कुछ दोस्तों आज डिटेल में देखेंगे। तो देख सकते हो दोनों ट्यूब्स डिफरेंट टाइप्स में दिख रहे हैं। जो कूल कलर है उसका हमारा पैकिंग देख सकते हो कि कूल टाइप में ही दिख रहा है और दूसरा हमारा वाइट टाइप में दिख रहा है। अब इन दोनों को यूज़ करने के पहले सबसे मेन इंपॉर्टेंट है हमारा ब्लॉन्डर, जो कि हमने लिया है स्ट्रिक्स का। आप लोग कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, loreal, शॉस्कॉफ, कोई भी ब्रांड का। और इस पर बताया गया है कि कितना लिफ्टिंग होता है कितने वॉल्यूम से। तो सबसे ज़्यादा हमारा इंपॉर्टेंट हमारा जो ब्लॉन्डर है वो काफ़ी ज़्यादा वर्क करता है। जब कलर्ड हेयर मिले या फिर मेहंदी वाले हेयर या फिर डाई टाइप के हेयर्स मिले तो उसमें आप लोग का ब्लॉन्डर जो कि लाइटनर बहुत ही बेहतरीन वर्क करता है। इसके बिना समझ लीजिए कि आप लोग का कलर अच्छा आएगा ही नहीं या फिर आएगा भी नहीं, ऐसा भी हो सकता है। तो हमने ब्लॉन्डर लिया है और उसे हम लोग 20 वॉल्यूम में मिक्स कर रहे हैं। 20 वॉल्यूम में इसलिए क्योंकि जो हमारा हेयर्स है वो हमारा हेयर्स हमें ज़्यादा फ्रिजी और ड्राई की तरफ नहीं ले जाना है, क्योंकि 30 और 40 वॉल्यूम में बहुत बार ऐसा होता है कि हमारा हेयर बहुत ही ड्राई और फ्रिजी की तरफ चला जाता है। तो 20 वॉल्यूम से करिए और इसका मिक्सिंग रेशियो हम लोग रखेंगे वन इस टू टू। और 20 वॉल्यूम से भी रखने में हमारा ब्लॉन्डर हमें जितना अंडर कोट चाहिए हमें मिल जाता है, बट थोड़ा सा समय लगता है। तो हेयर्स देख सकते हो कि कलर्ड हेयर हैं, इसमें आप लोग देखिए हाईलाइट्स भी हैं और इस पर ग्लोबल कलर भी किया हुआ है। तो इस कलर पर हम लोग करेंगे। अगर आप लोग के पास डाई हेयर आते हैं तो शायद हो सकता है कि आप लोग को 2 से 3 बार अप्लीकेशन करना पड़े, बट प्रोसीजर यही रहेगा, आप लोग को इसी प्रोसीजर से चलना है। ये नहीं कि डाई हेयर्स आए और आपने 30 या 40 वॉल्यूम लगा दिया ताकि डाई पूरी तरीके से निकल जाए। डाई तो निकल जाएगा लेकिन ड्राई आपका जो हेयर है वो पूरी तरीके से ड्राई और डैमेज हो जाएगा। तो कोशिश करिए कि 20 वॉल्यूम से ही आप लोग अपना जो लिफ्टिंग है, जो आप लोग को अंडर कोट चाहिए वो आप लोग अचीव करें। तो चलिए हेयर्स आप लोग ने देख लिया, कलर्ड हेयर हैं और इसमें हाईलाइट्स वगैरह भी हैं। तो इसे सबसे पहले आप लोग को करना है ब्लॉन्ड, और ब्लॉन्ड करने के बाद में हमें हमारा जो शेड है 8.3, तो हमें 8 लेवल तक यानी कि येलो टोन तक हमें इसे लिफ्टिंग करना है। येलो टोन के बाद हम इसमें करेंगे डिपॉजिट। और यहाँ पर मैं दो टाइप्स में आप लोग को दिखाने वाला हूँ, क्योंकि इसमें मैं एक हेयर्स पर खाली 8.3 लगाने वाला हूँ और एक हेयर्स में मैं कुछ मिक्स करने वाला हूँ जिससे कि हमारा ऑरेंज टोन कट पाए। तो क्या मिक्स होगा, कैसे, पूरा डिटेल में वीडियो लास्ट तक देखिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आज का। तो दोस्तों मैं इस हेयर्स पे जब ब्लॉन्डर लगा रहा हूँ तो देख रहे हो आप लोग कि मैं बहुत ही प्रॉपर तरीके से एकदम उसे हेयर्स को पलट कर लगा रहा हूँ, क्योंकि हमारे हेयर्स में अगर ब्लॉन्डर प्रॉपर नहीं लगेगा तो पैची लुक आएगा, कहीं पर आप लोग को अंडरटोन मिलेगा, कहीं पर अंडरटोन नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ें आप लोग को ध्यान में रखनी है और बहुत ही प्रॉपर तरीके से ब्लॉन्डर लगाना है, क्योंकि हमें हमारा अंडरकोट अचीव करना है तो आप लोग को अच्छी तरीके से अप्लीकेशन करना पड़ेगा। तो मैंने इसे 45 मिनट्स के बाद में मैंने इसे ओपन किया है और आप लोग देख सकते हो कि हमें 8 लेवल अचीव हो चुका है जो हमें अंडरकोट चाहिए था। और अब हम इसे थोड़ा सा मल्सीफाई अच्छी तरीके से ब्रशिंग से कर रहे हैं। मैं आप लोग क्लोज तरीके से दिखा देता हूँ कि क्लोजअप से आप लोग देखिए किस तरह से हमारा हेयर्स दिख रहा है और हमारा हेयर्स बिल्कुल भी ड्राई या फ्रिजी की तरफ नहीं गया है और हमारा हेयर्स में बहुत ही बेहतरीन सा हमें जो अंडरकोट चाहिए वो मिल चुका है। हमने इसे खाली प्लेन वाटर से वॉश किया है। अब हम इसे करेंगे पर्पल शैम्पू से अच्छी तरीके से वॉश। पर्पल शैम्पू आप लोग शॉर्सकॉफ, loreal कोई भी ब्रांड का ले सकते हो। पर्पल शैम्पू हम लोग इसलिए यूज़ करेंगे क्योंकि हेयर्स में जो भी एक्स्ट्रा येलो टोन या ऑरेंज टोन है इसे ये अच्छी तरीके से कट कर देगा। तो आप लोग को कभी भी पर्पल शैम्पू से ही ब्लॉन्डर वाले हेयर्स को वॉश करना है। तो देखिए हम लोग पर्पल शैम्पू लगा के इसे 2 से 3 मिनट के लिए रखेंगे, देन उसके बाद में हम इसे करेंगे वॉश। तो देखिए पर्पल शैम्पू लगने के बाद ही हेयर्स का कितना टेक्सचर चेंज हो चुका है। तो अब हम इसे अच्छी तरीके से वॉश करते हैं और वॉश करके ड्राई कर लेते हैं। देन उसके बाद में मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि हमें कलर डिपॉजिट किस तरह से करना है। तो हम इसे दो टाइप्स के कलर बनाने वाले हैं और दो टाइप्स के कलर हम मिक्स करके और इस पर कलर डिपॉजिट करेंगे। तो मिक्सिंग रेशो क्या होगा, कैसे, सारा कुछ देखिए अच्छी तरीके से। और फटाक से वीडियो को लाइक कर लीजिए अगर यहाँ तक आ चुके हो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो है आज का आप लोग के लिए। काफ़ी अच्छी तरीके से हमने डिटेल में इस वीडियो को बनाया है। तो देखिए इसे हम दो पार्ट में करते हैं डिवाइड और इसमें हम दो टाइप्स के कलर करने वाले हैं, यानी कि 8.3 और 7.11 इन दोनों कलर को ही यूज़ करेंगे। बट किस तरह से यूज़ करेंगे, एक में हम लोग मिक्स करेंगे 8.3 और 7.11 और एक बाउल में मिक्स करेंगे 8.3, मतलब सिंगल कलर। तो चलिए इन दोनों कलर को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने का हम लोग को मिक्सिंग रेशियो क्या होगा वो मैं आप लोग को वीडियो के साथ साथ दिखाता हूँ। तो जो हमारा राइट साइड का बाउल है उसमें दोनों ट्यूब्स निकालेंगे और लेफ्ट साइड के बाउल में खाली सिंगल 8.3 निकालेंगे। तो चलिए सबसे पहले 8.3 हम दोनों बाउल में निकाल लेते हैं। आप लोग के हेयर्स के अकॉर्डिंग आप लोग को जितना कलर लगे उसी के हिसाब से आप लोग को निकालना है। तो देखिए मैं इसे पूरा न्यू पैकेज है तो मैं न्यू पैकेज एकदम ओपन किया हूँ आप लोग के लिए। तो चलिए इसे ओपन करके निकाल लेते हैं। तो दोनों में हम उतना ही निकालेंगे सेम, और जो एक में हम लोग मिक्स करने वाले हैं वो सेवन पॉइंट डबल वन। तो सेवन पॉइंट डबल वन हमें कितना मिक्स करना है, आप लोग को अगर कूल कलर ज़्यादा चाहिए अगर आप लोग के हेयर्स में तो आप लोग इसे 50-50 निकाल सकते हो। और अगर आप लोग को नॉर्मल कूल कलर यानी खाली ऑरेंज टोन या फिर येलो टोन कट करने के लिए खाली थोड़ा सा चाहिए तो आप उसके अकॉर्डिंग निकाल सकते हो। तो आप लोग को डिसाइड करना है कि आप लोग को आप लोग के हेयर्स में कलर किस तरह से चाहिए। तो मैंने देखिए इसे 50% नहीं निकाला है, बस थोड़ा सा यानी कि 25% तक निकाला है, यानी कि 50% हमारा 8.3 है तो 25% हमने लिया है कूल कलर।
और अब इसे हम 20 वॉल्यूम से अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। 20 वॉल्यूम से इसलिए क्योंकि हम कलर डिपॉजिट करने वाले हैं और कलर डिपॉजिट करते समय हमेशा 20 वॉल्यूम ही यूज़ करना है, जिससे आप लोग को बहुत ही बेहतरीन सा डिपॉजिटिंग मिलता है। तो चलिए अब हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिए हैं और मिक्स करने के बाद अब हम कलर डिपॉजिट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम जो 8.3 का सिंगल कलर बना है उसे हम लोग अच्छे तरीके से डिपॉजिट करेंगे। बहुत ही प्रॉपर तरीके से आप लोग को डिपॉजिट करना है। देख सकते हो हेयर्स में हम लोग पलट के अच्छे तरीके से लगा रहे हैं ताकि हमारे हेयर्स में कहीं पे भी हेयर डिपॉजिट रहना छूट ना जाए, नहीं तो ऑरेंज टोन ज़्यादा दिखने लगेगा। तो बहुत प्रॉपर तरीके से आप लोगों को ब्रशिंग करना है। और आप लोग देखोगे कि जो 8.3 है उस पर मैं जब कलर सबसे फर्स्ट लगा रहा हूँ और सबसे लास्ट में इसे वॉश भी करूँगा। और जो हम लोग 8.3 और 7.11 लगा रहे हैं वो सबसे बाद में लगा रहा हूँ और सबसे पहले वॉश भी कर दूँगा और दोनों में रिजल्ट देखना कितना ज़्यादा डिफरेंट आने वाला है। तो दोस्तों चलिए हमने फॉइल को अच्छी तरीके से पैक कर दिया। अब हम लेते हैं जिसमें 8.3 और 7.11 हमने जो यूज़ किया, जिसमें कि हमने कूल कलर यूज़ किया है। तो इसे अब हम डिपॉजिट करेंगे। तो इसे हम डिपॉजिट करके अच्छी तरीके से इसे पैक करेंगे और इसे हम ज़्यादा टाइम नहीं रखने वाले हैं, हम इसे खाली रखेंगे 10 मिनट्स के लिए। और जो हमारा सिंगल haircolor है 8.3 उसे हम लोग 20 टू 25 मिनट्स के लिए रखेंगे। फिर भी आप लोग देखो कि दोनों में कितना ज़्यादा डिफरेंट आएगा। तो चलिए कूल कलर लगाने के बाद देख सकते हो कि तुरंत हमारे हेयर्स में चेंजिंग आना स्टार्ट हो चुका है। इसीलिए हम इसे ज़्यादा नहीं बट 10 मिनट्स के लिए वेट करेंगे और then उसके बाद में इसे अच्छे तरीके से करेंगे वॉश। तो चलिए पहले फॉइल पेपर में अच्छे तरीके से पैक करते हैं और हम लोग 10 मिनट्स का वेट करेंगे। तो देख सकते हो दोनों फॉइल को मैंने अलग तरीके से पैक किया ताकि हमें समझ में आए कि हमारा कूल कलर कौन सा है और नॉर्मल 8.3 कौन सा है। तो आप लोग समझ पा रहे हो बहुत ही प्रॉपर तरीके से कि राइट साइड वाला हमारा कूल कलर वाला है और लेफ्ट साइड वाला जो हमारा है वो 8.3 सिंगल है। तो 10 मिनट्स हो चुका है और 10 मिनट्स बाद मैं इसे कर रहा हूँ फॉइल पेपर को ओपन और देख सकते हो कि ये बहुत ही डार्कनेस की तरफ जा चुका है, क्योंकि जब आप लोग ऐश कलर या फिर कूल कलर जो भी कलर आप लोग इसमें मिक्स करते हो ऑरेंज टोन को कट करने के लिए, जब हेयर्स में ऐश कलर का टोन आता है तो हेयर्स हमारे बहुत ही ज़्यादा डार्क दिखते हैं। लेकिन जब हम इसे ड्राई कर लेते हैं तो ड्राई करने के बाद में ये बहुत ही बेहतरीन सा शाइन देता है और एक अपने नेचुरल लुक में आ जाता है। तो चलिए इसे अच्छे तरीके से मैं मल्सीफाई कर ले रहा हूँ कि कहीं ऑरेंज टोन रह ना जाए। देन उसके बाद हम इसे करेंगे अच्छी तरीके से वॉश। तो वॉश करने के बाद में फिर मैं आप लोग का जो 8.3 है वो शेड को ओपन करूँगा। तो हमने इसे वॉश कर लिया है। मैं दोनों फाइनल रिजल्ट आपको एक साथ दिखाऊंगा, इसीलिए अभी मैं फ़िलहाल आप लोग को जो 7.11 और 8.3 का जो हमने मिक्सिंग वाला कलर था उसे आप लोग को फाइनल रिजल्ट नहीं दिखा रहा हूँ। पहले 8.3 जो सिंगल हेयर है उसे अच्छे तरीके से वॉश कर लेता हूँ और फिर दोनों रिजल्ट आप लोग को एक साथ दिखाऊंगा। तो देख सकते हो कि हमारा इसे हमने रखा है twenty two twenty five minutes के लिए। और अब हम इसे करेंगे वॉश। वॉश अच्छे तरीके से करना है आप लोगों को, शैम्पू कंडीशनर। देन उसके बाद में आप लोग देख सकते हो दोनों में डिफरेंट। हमने एक टेन मिनट्स ही रखा था और एक हमने ट्वेंटी फाइव मिनट्स रखा है। फिर भी आप लोग को कलर का डिफरेंट समझ में आ रहा होगा कि हमारा ऐश वाला टोन कौन सा है और जो हमने एट पॉइंट थ्री सिंगल यूज़ किया था वो कौन सा है। तो ये है हमारा फाइनल रिजल्ट। कूल कलर हमने जो seven point double one use करने की वजह से आप लोग देख सकते हो कि ऑरेंज टोन बहुत ही बेहतरीन तरीके से कट हुआ है और जिसमें हमने सिर्फ 8.3 डिपॉजिट किया था वो आप लोग देख सकते हो कि अभी भी ऑरेंज टोन में दिख रहा है। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि जब आप लोग के पास कलर्ड हेयर या फिर डाई वाले हेयर, मेहंदी हेयर आए तो प्री लाइटनिंग करने के बाद में उसमें अगर कलर आप लोग को लाना है और ऑरेंज टोन भी ना दिखे तो ये किस तरह से करना है, क्योंकि आप लोग का बहुत ज़्यादा डाउट रहता है कि ऑरेंज टोन वैसे ही रह जाते हैं, ऑरेंज टोन कट नहीं होते। अगर ये चीज़ें आपको डिटेल में समझनी तो उसके लिए आप लोग को कलर व्हील का पूरा नॉलेज रहना चाहिए। कलर व्हील में बहुत ही ज़्यादा डिटेल में बताया कि कौन से टोन को किस तरह से कट किया जाए। तो दोस्तों I hope कि आप लोग को ये वीडियो पूरा डिटेल में अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो कमेंट्स जरूर करना। इसी तरह आप लोग के लिए नए नए वीडियो आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.